Morning dear students. Today we are going to start a new lesson that means lesson number four division. ये आपको पता ही है डिवीज़न कैसे करना है, ठीक है? तो शुरुआत डायरेक्ट हम एक एग्जांपल से करेंगे। उसमें एवरीथिंग इंक्लूड किया गया है। आप देख सकते हो यहाँ एग्जांपल में डिवाइड 789 डिवाइडेड बाय 6 यानी कि 789 को 6 से हमें डिवाइड करना है। आपको पता है फॉर्मेट कैसे हम लिखते हैं, देखते हैं सॉल्यूशन। ठीक है, ये सब कुछ आप सीख चुके हो। ओके, 789 को हमें किससे डिवाइड करना है? यस, 6 से। अभी स्टूडेंट्स आपको पता होगा कि 6 से हमें, मतलब अगर आपको टेबल्स प्रॉपरली आते हैं तो आप डिवीज़न आराम से कर सकते हो। अभी सिक्स के टेबल में सेवन तक जाना है। अभी सिक्स के टेबल में सिक्स वन जा सिक्स और सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व तो सेवन से बड़ा हो गया, तो वापस आना है सिक्स वन जा क्या आएगा सिक्स। अब इसको हमें क्या करना है? यस, माइनस करना है। ओके, अभी ये सेवन में से सिक्स कट हुआ तो कितना बचा? गुड, वन। ठीक है, अभी चलो यहाँ पे तो वन आ गया। अभी क्या करना है, सेवन के बाद ऊपर जो एट है उसे हमें नीचे लाना है। ठीक है, तो मैंने ये एट नीचे लाया तो क्या हो गया एटीन। तो अभी फिर से सिक्स का टेबल स्टार्ट करो, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व एंड सिक्स थ्री जा क्या आएगा एटीन। अभी फिर से वही प्रोसेस, माइनस करो, एटीन में से एटीन कट हो गया तो क्या आया ज़ीरो। अभी एक और ऊपर नाइन बचा है, उसको भी हमें नीचे डाउन यानी पुट करना होगा नीचे, तो मैंने नाइन यहाँ पे नीचे रखा। अभी सिक्स के टेबल में कहाँ तक जाना है, नाइन तक। सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, लेकिन ट्वेल्व तो नाइन से बढ़ गया। देन फिर से सिक्स वन जा सिक्स, अभी नाइन में से सिक्स गया तो क्या बचा, यस थ्री। ओके स्टूडेंट्स, तो अभी ये डिवीज़न तो आपको पता है कैसे करना है, आपने कर लिया, लेकिन इसमें डिवीज़न में किसको क्या बोलते हैं वो हम देखते हैं। पहले हम शुरुआत यहाँ से करेंगे। ये सिक्स है जिससे हम डिवाइड करते हैं किसी भी नंबर को, उसको बोलते हैं डिवाइज़र। ठीक है, अभी जिससे हम जिसको डिवाइड करना होता है उसको बोलते हैं हम डिविडेंड। ठीक है, अभी डिवाइज़र को जिससे हम मल्टीप्लाई करके डिविडेंड को डिवाइड करते हैं उसको बोलते हैं क्या? कोशंट। यस, और जो लास्ट में बचा है उसको क्या बोलते हैं हम? यस, रिमाइंडर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसको हम ये फॉर्मेट से भी लिख सकते हैं। ऊपर आपको पता होता है कि ये ऊपर हंड्रेड, टेंस और वंस, वो आप एक बार एक दो बार देख लो, फिर हर टाइम उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। अभी इसका फॉर्मेट हम देखते हैं यहाँ पे कि dividend is equal to divisor multiply by quotient plus remainder. अभी आपको अगर ऐसा क्वेश्चन पूछे कि आपने ये डिवीज़न तो कर लिया, लेकिन उसको चेक करो कि सही में वो सही है कि गलत, ये नीचे के फॉर्मेट के मुताबिक, तो उस हिसाब से हम करते हैं। पहले क्वोशंट और डिवाइज़र का मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर क्या आता है देखते हैं। चेकिंग डिवीज़न, हमने यहाँ पे 131 और मल्टीप्लाई बाय सिक्स जो कि क्वोशंट और डिवाइज़र है, उनको मल्टीप्लाई किया तो 786 उसका आंसर आया। उसको बाद में प्लस हम रिमाइंडर, रिमाइंडर कितना है थ्री, तो उसको थ्री किया, ऐड किया तो आया 789 जो कि हमारा डिविडेंड है। तो फिर से मैं रिपीट करता हूँ कि quotient multiply by divisor, okay, उसको आप मल्टीप्लाई करोगे, क्वोशंट मल्टीप्लाई बाय डिवाइज़र, और उसमें आप रिमाइंडर को ऐड करोगे तो आपको क्या मिलेगा? डिविडेंड। आप ऐसे भी अगर मल्टीप्लिकेशन आप फटाफट रफ बुक में भी कर सकते हो, फिर ये फॉर्मेट में भी आप लिख सकते हो जो मैंने नीचे लिखा है, 789 is equal to six into one hundred thirty one. आप 131 मल्टीप्लाई बाय सिक्स भी कर सकते हो, आंसर सेम आएगा, और प्लस थ्री। तो स्टूडेंट सेम टू सेम ये सम आपको डेट एंड डे प्रॉपर अपना नाम और सेक्शन लिख के फेयर बुक में complete neat and clean hand writing में मुझे भेजना है। इसके साथ में और दो या तीन डिवीज़न के सम आपको भेज रहा हूँ एज ए पीडीएफ, तो उसको भी आपको फेयर बुक में सॉल्व करना है। Thank you.